191 ये गलती गलती से भी मत कारण वाइफी। ठीक है तो मैं अभी उसे कॉल लगा कर बता देता हूँ, इसके भाई बहन उसके पीठ पीछे उसकी वाइफ की कान भर रहे हैं उसके प्रति, निखिल दोनों को धमकी देते हुए बोला। सॉरी सॉरी, वो आपकी ही बहन है, हम साइड हो जाते हैं, आप बात करो, ओम कांची एक साथ बोले और अच्छे बच्चे की तरह साइड खड़े हो गए। हाँ ऐसे ही अच्छे बच्चों की तरह बात मान जाया करो, निखिल बोला और अमृता के बगल में जाकर बैठ गया। वही निखिल की बात सुनकर ओम कंची बस निखिल को अपने मन में कोसते हुए देखने लगे। मुझे कोसना बंद करो और जाकर अमृता के लिए जूस और मेरे लिए एक कॉफ़ी लेकर आओ, निखिल दोनों को ऑर्डर देते हुए बोला। हम कोई आपके नौकर नहीं है, आप किसी सर्वेट से बोल दो, कंची घूरते हुए बोली। आप रहने दो, मैं बना देती हूँ, अमृता सोफे से उठते हुए बोली। इक्वल्स अरे नहीं अमी, मुझे कोई कॉफ़ी नहीं चाहिए, तुम बैठो, निखिल जल्दी से बोला। तो संगीत जी अमृता को फिर से सोफे पर बैठाकर हल्के गुस्से से बोली, अगर तुम तीनों मेरे बेटी को परेशान किया तो तुम तीनों की खैर नहीं, संगीता जी तीनों को धमकाते हुए बोली। माँ में भी मैं तो आपका सबसे समझदार बच्चा हूँ, निखिल इनोसेंट सा फेस बना कर बोला। मम्मा इनके इनोसेंट फेस पर मत जाना, कंची जल्दी से बोलो। तो निखिल उसे घूर कर देखने लगा। मैंने आपको नहीं कहा, मैं तो ओम भाई को कहा है, कंची गलती मरते हुए बोली। तो ओम उसे घूरते हुए बोला, मैं इनोसेंट का टैग नहीं है, मेरा क्वीट का टैग है, इनोसेंट का टैग निखिल भाई का है, तो तू मेरा नाम लेकर बच मत, ओम कंची को घूरते हुए बोला। तो ओम की बात सुनकर निखिल फिर से कंची को घूरने लगा। मैं आपके लिए काफ़ी लेकर आती हूँ, कंची जल्दी से बोली और किचन की तरफ भाग गई। How are you Amrita, Nikhil Amrita को देखते हुए बोला। अम गुड, आप कहाँ थे, अभी तक दिख नहीं रहे थे, अमृता निखिल को जवाब दिया। अमृता बोली तो सबके फेस पर हल्की स्माइल आ गई। ये तुम्हारे लिए मैं बिजनेस के सिलसिले में बाहर गया था, वहां से तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ, निखिल अमृता को गिफ्ट देते हुए बोला। इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, अमृता माना करते हुए बोली। माना कारण ही है, सीधे मुंह पर कर दो ना, ये से क्यों मना कर रही हो, निखिल मुंह बनाते हुए बोला। नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, अमृता बोली और निखिल के हाथ से गिफ्ट ले लिया। भाभी को तो दे दिया, हमारा गिफ्ट कहाँ है, ओम निखिल से पूछा। चलो मेरे साथ में तुम्हारा गिफ्ट देता हूँ, निखिल बोलकर जैसे ही उठने को हुआ ओम मोबाइल का बहाना बनाकर जल्दी से भाग गया। ओम के जाने के बाद निखिल संगीता जी को इशारा किया, संगीता जी किचन की तरफ चली गई। अगर मुझे अपना भाई मानती हो तो बताओ ये सब कैसे हुआ। सबके जाने के बाद निखिल सीधे से अमृता से सवाल किया, किस बारे में आपको जानना है, अमृता एकटक सामने देखते हुए बोली। जिस वजह से तुम्हारी ये हालत हुई है, निखिल बोला। तो अब अमृता की आंखें नम होने लगी। उसका हाथ अपने पेट पर आ गया था। मुझसे क्या पूछ रहे हो आप, जिसने ये सब किया है उससे जाकर पूछो, अमृता गुस्से से बोली। तुम एक बार फिर से उसे गलत। निखिल बोल ही रहा था कि अमृता उसके बात बीच में काट कर व्यंग से हंसते हुए बोली, हाँ हाँ मुझे लगा यहाँ मेरा भाई आया हुआ है, लेकिन मैं गलत थी, यहाँ पर मेरा भाई नहीं एक दोस्त आया है जो एक बार फिर से अपने दोस्त की गलती छुपाने की कोशिश कर रहा है। अमृता बोली तो निखिल उसे हैरानी से देखने लगा। तुम रोम जा रही हो अमृता, मैं यहाँ पर किसी की तारीफी करने नहीं आया। निखिल बोल ही रहा था कि अमृता सोफे से उठ गई। मुझे आराम कारण है, अमृता बोलकर धीरे धीरे ऊपर जाने लगी। ओ गॉड, इनकी गलतफहमी तो बढ़ते जा रही है, निखिल अपने सर पर हाथ रखकर बोला। मुझे जल्द से जल्द कुछ कारण होगा, नहीं तो इस बार अगर अमृता उससे अलग हुई तो डेविल पता नहीं क्या कर जाएगा, निखिल चिंता से बोला। हेलो, मैं एक फोटो भेज रहा हूँ, मुझे इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए, निखिल किसी को कॉल पे बात करते हुए बोलकर कॉल कट कर दिया। ऊपर अक्ष का रूम। अमृता बेसुध से बालोकोनों के सोफे पर अपना सर टिका कर बैठी हुई थी। उसके आंखों से अपने आप ही आंसू निकल रहा था। क्यों किया तुमने ऐसा? मैंने हर एक गलती तो तुम्हारी माफ करके तुम्हारे साथ तो खुशी से रह रही थी, एक लास्ट विश तो तुमसे अपने बेबी को मगा था और तुमने दिया भी, तो फिर क्यों उसे मुझसे छीना? अमृता रोते हुए अपने आप से बोली। I miss you baby, Amrita अपने पेट पर हाथ रखते हुए बोली। फिर आगे कहा, बेबी अगर मुझे पता होता न कि जिसने आपको लाइफ दिया वही आपको मुझसे छीनेगा तो मैं आपको लेकर कहीं दूर चली गई होती, अमृता पछताते हुए बोली। कस में पहले ही ये कदम उठा लिया होता, लेकिन अब नहीं, जिसके लिए मैं उससे जुड़ रही थी अब वही नहीं रहा तो अब मेरे यहाँ रहने से कोई मतलब नहीं बनता है, अमृता बिना किसी भाव से बोली। अपने आंसू पोंछकर अपना सर सोफे से टिका लिया। वहीं दूसरी तरफ एक चन की आवाज से पूरा ग्लास टूटा तो उसे के हाथ खून से लहूलुहान हो गए। यही गलती तुम गलती से मत कारण वाइफी, नहीं तो तुम मेरा वो रूप देखने को मिलेगा जो अभी तक तुमने इमेजिन भी नहीं किया होगा। अंडरस्को आज के लिए बस इतना ही। And guys please support me. मेरी इंस्टा आईडी cruel girl six thousand four hundred sixty two. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बा जब 192 आदत हो गई है अब तुम्हारी। यही गलती तुम गलती से मत कारण वाइफी, नहीं तो तुम मेरा वो रूप देखने को मिलेगा जो अभी तक तुमने इमेजिन भी नहीं किया होगा, अक्ष अपने एक हाथ नेक पर फेरते हुए बोला। उसके एक हाथ से लगातार खून बह रहा था, लेकिन उसे देखकर नहीं लग रहा था कि उसे कोई फर्क पड़ता भी है। अम्बिला अमृता डाइनिंग टेबल पर बैठी हुई थी और सब उसे घेर कर बैठे हुए थे। मैं खा रही हूँ, प्लीज आप सब अपना डिनर कंटिन्यू करो, अमृता सबको देखते हुए बोली। अमृता के कहने पर सब अपने अपने चेयर पर बैठ गए। ठीक है, लेकिन आपके हम सब के हाथों से एक एक बाइट खाना होगा, कंची अमृता को देखते हुए बोली। अमृता ने अपना सर हाँ में हिला दिया। सब अमृता को एक एक बाइट खिलाने लगे। अमृता सबका एक एक बाइट खाकर अपना डिनर करने लगी। कुछ देर बाद सब डिनर करके हॉल के सोफे पर बैठे हुए थे, क्योंकि कंची ने मूवी देखने का प्लान किया था, जिस वजह से सब मिनी थिएटर में न जाकर हॉल में ही मूवी देखने का प्लान किया था।
अमृता का मन तो नहीं था लेकिन कंची का मन रखने के लिए बैठ गई थी। गाइस आप लोग देखो मुझे नींद आ रही है, अमृता उठते हुए बोली। फिर हम ही देखकर क्या करेंगे, चलो हम भी सोते हैं, अमृता को जाते देख कंची सेठ सा फेस बनाकर बोली। लेकिन तब तक अमृता जा चुकी थी, सबके फेस पर फिर से उदासी छा गई। ऊपर रूम में अमृता रूम में आए और वही डोर को अंदर से बंद करके डोर से लगकर बैठकर अपने मुंह पर हाथ रखकर रोने लगी। थोड़ी देर ऐसे ही रोने के बाद अमृता उठी और आईने के सामने जाकर खुद को देखने लगी। ये तू क्या कर रही है, क्या तू इतनी कमजोर है जो तेरी जिंदगी में आया भी नहीं था उसके लिए अपनी लाइफ रोक कर बैठी हुई है, अमृता खुद से बातें करते हुए बोली। नहीं मैं इतनी कमजोर नहीं हूँ, मुझे किसी के जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता चाहिए, अमृता अपनी आंसू पांच कर खुद को दिलासा देते हुए बोली। लेकिन कैसे कैसे मैं उस भुला दूँ वो मेरा। इतना बोलकर अमृता रोने लगी और उसे मरने वाला भी तो, जिसे मैं कभी अपने ड्रीम में भी नहीं सोच सकती थी। अमृता अक्ष को याद काट गुस्से से बोली, इसके लिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी और इसकी सजा तो मैं तुम्हें देकर ही रहूंगी, अमृता गुस्से से बोली। I miss you baby, Amrita रोते हुए बोली और वहीं टेबल से लगकर बैठकर रोने लगी। रात के एक बजे अक्ष की कार आके अम विला रुका। अक्ष कार से बाहर निकलकर विला के अंदर आया तो उसे हॉल में ही संगीता जी बैठी हुई मिल गई। मॉम आप यहाँ क्या कर रहे हो, मैंने बोला था ना कि मुझे आने में देर हो जाएगी, अक्ष बोला और संगीत जी के पास जाकर बैठ गया। संगीता जी जैसे ही कुछ बोलने को हुई कि उनकी नज़र अक्ष के हाथ पर पड़ी। ये कैसे हुआ, ध्यान कहाँ रहता है तुम्हारा, कितना ज्यादा लग है, संगीत जी हट बनते हुए बोली। मॉम मॉम बस छोटा सा काट है, आप कल तक ठीक हो जाएगा, आप चिंता नहीं करें, अक्ष संगीता जी तसली देते हुए बोला। हाँ मुझे पता है, जाओ जल्दी से फ्रेश हो जाओ, मैं तब तक डिनर लगती हूँ, संगीता जी अक्ष को घूरते हुए बोली। मैं डिनर करके आया हूँ, आप जाओ, डैड आपका इंतजार कर रहे होंगे, अक्ष बोला तो संगीता जी अपना सर हाँ में हिलाकर ऊपर चली गई। अक्ष अपने रूम के पास आया और डोर खोलने लगा तो अमृता की हार कर देखकर उसके फेस पर अपने आप ही स्माइल आ गई। अक्ष अपने फिंगरप्रिंट से डोर ओपन किया और अंदर गया तो तो अमृता उसे बैग पर नहीं दिखी। अक्ष अपनी नज़र चारों तरफ घुमाकर देखने लगा तो अमृता आईने के टेबल से लगकर वाली रोते हुए दो गई थी। अक्ष अपना कदम उसकी तरफ बढ़ा दिया। अक्ष अमृता के पास गया और एकटक अमृता को देखने लगा। अमृता के दोनों गालों पर आंसुओं के निशान पड़े हुए थे, जिसे देखकर अक्ष की मुट्ठी मजबूती से बंद हो गई। उसे अपने दिल में कुछ टूटता हुआ महसूस हो रहा था। I promise wifey, जिसने भी ये किया है अब ज्यादा दिन तक बच नहीं पाएगा, अक्ष गुस्से से बोला और अमृता को अपने गोद में उठाकर बेड पर लिटा दिया और उसे अच्छे से कवर करके उसके सर पर किस करके बाथरूम चला गया। कुछ देर बाद अक्ष फ्रेश होकर बाथरूम से निकाला। इस वक्त वो सिर्फ हाफ पैंट पहन रखा था। अक्ष अमृता के पास आया और उसके पास लेटकर उसे अपने ऊपर ले लिया। उम्मी छोड़ो मुझे, अमृता नींद से जागते हुए बोली। क्या तुम चाहती हो मैं शुरू हो जाओ, अक्ष सीधे से अमृता को धमकी देते हुए बोला। मुझे अभी के अभी छोड़ो, नहीं तो मैं अभी पापा को बुला दूंगी। एक मिनट, तुम अंदर कैसे आए, मैंने तो डोर अंदर से लॉक कर दिया था ना, अमृता गुस्से से बोली।
वाइफी तुम सैयद भूल रही हो कि तुम्हारे सामने कौन है, ये मेरा घर है, अक्ष डेविल स्माइल करते हुए बोला तो अमृता बस अपनी मुट्ठी कस ली। छोड़ो मुझे, अमृता संती से कहा। वही तो नहीं कर सकता, आदत हो गई है अब तुम्हारी, अक्ष बोला तो अमृता के फेस पर व्यंग भरी स्माइल आ गई। आदत, हाँ सही कहा, बस एक आदत ही तो हूँ जिसे छुड़ाया भी जा सकता है और बहुत जल्द चला भी जाया है, अमृता बोली तो अक्ष की आंखें सर्द हो गई। अंडरस्कोर आज के लिए बस इतना ही and guys please support me. आज का चैप्टर कैसा लागा बताना न भूले। मेरी इंस्टा आईडी cruel girl six thousand four hundred sixty two. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बा। च 193 अमृता का रोना, अक्ष का एक्सपेक्ट करना, आदत, हाँ सही कहा, बस एक आदत ही तो हूँ जिसे छुड़ाया भी जा सकता है और बहुत जल्द चला भी जाया है, अमृता बोली तो अक्ष की आंखें सर्द हो गई। अमृता बोली तो अक्ष की आंखें सर्द हो गई। अक्ष झटके से अमृता को पलटकर अमृता के ऊपर आ गया। आहा, अमृता के मुंह से निकाला उसकी नेल अक्ष के नेक पर धंस गई। अक्ष भी अपनी आंखें बंद कर ली। अमृता की आंखें नम हो गई। जो कुछ भी तुम्हारे माइंड में चल रहा है उसे अभी निकल दो, वही तुम्हारे लिए अच्छा होगा, अक्ष अमृता को घूरते हुए बोला। अमृता अक्ष के बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो अपनी आंखें बंद करके चुपचाप अक्ष के नीचे पड़ी थी, लेकिन उसके आंखों से आंसू जरूर निकल रहा था। कुछ बोलो, अक्ष चिल्लाकर बोला। आ, अक्ष की आवाज इतनी तेज थी कि अमृता एकदम से हिचक गई। उसकी पकड़ अक्ष पर कस गई। भागना चाहती हो किसके साथ? इस उस फकिंग डॉक्टर के साथ, अक्ष गुस्से से बोला। उसकी हरी नसें साफ दिख रही थी इस वक्त। अक्ष बोला तो अमृता अपनी आंखें खोलकर अक्ष को देखने लगी। उसकी आंखें लाल हो गई थी। जवाब दो, जाना है उसके साथ, अक्ष अपने गुस्से पर कंट्रोल करते हुए बोला। तुम गलत सोच रहे हो, मैं ऐसा कुछ नहीं सोच रही ही, अमृता बोली, लेकिन उसके आंखों से आंसू निकल रहे थे। तो सही क्या है मुझे जानना है, अक्ष फिर से चिल्ला कर बोला। इतने सालों हुए हमारे शादी को, लेकिन तुम्हें इतना सा विश्वास नहीं हुआ अब तक मुझ पे, अमृता अफसोस के साथ बोली। अक्ष की बोलता बंद हो गई। वो एक तक अमृता को देखने लगा। क्या हुआ, गुस्सा आ रहा है तो निकालो न, देर क्यों कर रहे हो, जीती जागती इंसान सामने पड़ा है, इस पर गुस्सा निकाल सकते हो, अमृता अक्ष को प्रोवोक करते हुए बोली। अमृता की कहना था कि अक्ष उसके होठ पर अपना होठ रखकर अमृता के लिप्स पर बाइट करने लगा। अमृता की आह निकली, लेकिन वो अक्ष को अपने ऊपर से हटाने की कोशिश नहीं की। कुछ देर बाद अक्ष अमृता के होठ को छोड़ तो अमृता को होठों के किनारे से खून निकल रहा था। अमृता के होठ एकदम से सूज गया था। बस हो गया तो अब प्लीज हट जाओ, अमृता स्माइल करते हुए बोली। तो अमृता की स्माइल देखकर अक्ष अपनी मुट्ठी कस ली। बार बार मुझे प्रोवोक करना बंद करो वाइफी, अक्ष अपने गुस्से पर कंट्रोल करते हुए बोला। अभी गुस्सा कंट्रोल नहीं हुआ क्या? और निकालना है तो निकालो, लेकिन ऐसी बातें तुम्हारे मुंह से अच्छी नहीं लगती है, अमृता हंस के बोली। अमृता की हंसी अक्ष का गुस्सा आउट ऑफ कंट्रोल कर रहा था। अक्ष अपनी आंखें बंद करके गहरी सांस ली, फिर अपनी आंखें खोलकर अमृता को देखा तो अमृता जी अभी तक उसे ही देख रही थी। अक्ष को अपनी तरफ देखता पाकर अपना मुंह फेर ली।
अक्ष कुछ नहीं बोला और उसके ऊपर से उठ गया। अक्ष बेड से उठकर अमृता को अपने गोद में उठा लिया। अमृता अपने हाथ चलाते हुए गुस्से से बोली, मुझे कहीं नहीं जाना है, छोड़ो मुझे। अमृता बोली। अमृता के बात का अक्ष कोई जवाब नहीं दिया। अक्ष अमृता को लेकर बलोकानी में चला गया। अक्ष वही सोफे पर अमृता को अपने गोद में लेकर बैठ गया। अमृता अब भी अक्ष के गोद से निकालने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अक्ष की अपनी पकड़ और मजबूत कर रहा था। मुझे अभी के अभी छोड़ रहे हो कि नहीं? अमृता हल्का चिल्लाते हुए बोली। अक्ष बिना कुछ बोले बस अमृता का फेस देख रहा था तो अमृता गुस्से से अक्ष के नेक पर कस के बाइट कर ली। अक्ष फिर भी कुछ नहीं बोला। अमृता तब तक अक्ष के नेक को नहीं छोड़ा जब तक वहां से खून का टेस्ट उसके मुंह में नहीं आ गया। अमृता अक्ष के नेक को छोड़ी तो बस हो गया या कहीं और बाकी है? अक्ष स्माइल करते हुए बोला। अक्ष की बात सुन के अमृता कुछ नहीं बोली। रोना है? अक्ष अमृता को देखते हुए बोला। अमृता एक छोटे बच्चे की तरह अपना सर न में हिलाने लगी, लेकिन उसकी आंखें कुछ और ही कह रही थी। अक्ष कस के अमृता को अपने सीने से लगा लिया। अमृता कंट्रोल अब धीरे धीरे छुट रहा था। अमृता पहले तो अक्ष को अपने आप से दूर करने लगी, लेकिन कुछ देर में वो अपनी पकड़ अक्ष पर बनाने लगी। अमृता जोर जोर से रोने लगी। अक्ष उसका सर से हलने लगा। वाइफी मैंने रोने दिया, इसका ये मतलब नहीं कि अब तुम रोते रहोगी, अक्ष बोला। ऐसा क्यों किया तुमने मेरे साथ? अमृता रोते हुए अक्ष के सीने पर अपने हाथ से मारते हुए बोली। अक्ष कुछ नहीं बोला। फिर तुम कुछ नहीं बोल रहे ही, जब तुम्हें उसे लाना ही नहीं था तो तुमने मुझे उसे लाने का इस दुनिया में परमिशन ही क्यों दिया? अमृता रोते हुए बोली। अक्ष फिर भी कुछ नहीं बोला। कुछ तो बोलो, कहो कि ये तुमने नहीं किया है। अमृता अक्ष के सुने पर मारते हुए बोली। मेरे बोलने से क्या फर्क पड़ता है वाइफी, जो समझना है वो तो तुम समझ कर बोल चुकी हो, अब इससे आगे मैं क्या ही कहूँ? अक्ष अमृता का सर से हिलते हुए बोला। उसी बात का तो मुझे रोना आ रहा है कि खुद के अंश को कोई कैसे मर सकता है। अमृता अक्ष के सीने पर अपना सर रखते हुए बोली। अमृता की बात सुनकर अक्ष की मुट्ठी मजबूती से बंद हो है, उसके हाथ से पट्टी फिर से खून से रगने लगी। तुमने जब ये मान ही लिया है तो अब मेरे बोलने ना बोलना से कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ, मैंने ही खुद के बच्चे को मारा है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि मुझे बच्चा नहीं चाहिए, अक्ष बिना किसी भाव से बोला। अंडरस्को आज के लिए बस इतना ही। And mini ji thank you, but please और सब भी थोड़ा सा सपोर्ट कर दो, व्यूज़ बहुत कम हो गए हैं। मेरी इंस्टा आईडी cruel girl six thousand four hundred sixty two. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बा। जब 194 मुझे अभी के अभी छोड़ो। अमृता की बात सुनकर अक्ष की मुट्ठी मजबूती से बंद हो है, उसके हाथ से पट्टी फिर से खून से रिगने लगी। तुमने जब ये मान ही लिया है तो अब मेरे बोलने ना बोलना से कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ, मैंने ही खुद के बच्चे को मारा है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि मुझे बच्चा नहीं चाहिए, अक्ष बिना किसी भाव से बोला।
अक्ष की बात सुनकर चिल्लाते हुए बोली, क्यों किया तुमने ऐसा, बताओ क्यों किया, क्यों मेरे बच्चे को? अरे वो तो अभी तक इस दुनिया में आया भी नहीं था, तो उसने क्या बिगाड़ दिया था तुम्हारा? अमृता रोते हुए चिल्लाकर बोली, क्योंकि मुझे अभी बच्चा नहीं चाहिए, क्या तुम्हें इतनी सी बात समझ नहीं आती? अक्ष बिना किसी भाव से बोला। तो मुझे ही क्यों रखा है, मुझे भी मार। अमृता बोल ही रही थी कि अक्ष अमृता के बाल को पीछे से पकड़ लिया। अमृता का सर ऊपर हो गया। Shut up, just shut up, Aksh चिल्लाकर बोला। अक्ष की आवाज़ इतनी तेज थी कि एक पल के लिए अमृता डर से गई। इससे आगे अगर तुम्हारी जुबान या फिर आंखें से एक बूंद भी आंसू निकाला तो अंजाम भी तुम्हें ही भुगतना पड़ेगा, अक्ष वार्निंग देते हुए बोला। मुझे दर्द हो रहा है, अमृता धीरे से बोली। अमृता की बात सुनकर अक्ष अमृता के फेस को देखने लगा जो अब तक एकदम से लाल हो गया था रोने की वजह से। अक्ष अमृता के बाल को छोड़कर उसे फिर से अपने गले लगा लिया। अमृता कुछ नहीं बोली। सॉरी जान, अक्ष लो वॉइस में बोला। तो अमृता का रोना और तेज हो गया। मुझे मेरा बेबी चाहिए बस, अमृता जिद करते हुए बोली। अक्ष के फेस पर अपने आप ही छोटी सी स्माइल आ गई। तुम्हें बेबी चाहिए वाइफी, अक्ष अमृता के कान में बोला। हाँ मुझे मेरा बेबी चाहिए, बस मुझे लाकर दो, अमृता बच्चों की तरह रिएक्ट करते हुए बोली। अमृता की बात सुनकर अक्ष उसे अपने आप से अलग करके बोला, तो उसके लिए तो हमें बेड पर चलाना होगा ना, लेकिन अभी तो तुम्हारी हेल्थ ही नहीं सही है, अब हम क्या करें, अक्ष अनजान बनते हुए बोला। नहीं नहीं मेरी हेल्थ सही है, चलो हम अभी बेड पर चलते हैं, अमृता बिना सोचे समझे बोली। अमृता की बात सुनकर अक्ष हैरानी से अमृता को देखने लगा। उसे यकीन नहीं हो रहा था अमृता के दिमाग में बेबी का इतना बड़ा इफेक्ट पड़ेगा। वाइफी तुम्हारी हेल्थ अभी सही नहीं है, हम बाद में ट्राई करेंगे, अक्ष अमृता को समझते हुए बोला। नहीं मुझे बेबी चाहिए, तुम हर बार प्रोटीन यूज करते हो, अमृता अक्ष के सीने पर अपना सर रहते हुए बोली। उसका रोना अब धीरे धीरे कम हो रहा था। अक्ष अमृता को अपने गोद में अच्छे से एडजस्ट करके अपने और अमृता के ऊपर चादर डाल लिया क्योंकि बाहर अब हल्की ठंड लगने लगी थी। ठीक है, जब तुम्हारी हेल्थ सही हो जाएगी तब मैं कोई प्रोटीन यूज़ नहीं करूंगा, तुम जैसा कहोगी मैं वैसा ही करूंगा, अक्ष अमृता का माइंड डिवोट करते हुए बोला और ऐसा हो भी रहा था। और कुछ ही देर में अमृता अक्ष के सीने पर सर रख कर ही सो गई। अक्ष ध्यान से अमृता को देखने लगा। अमृता पहले से पतली हो गई था, उसका फेस लो दिखाई देने लगा था। पहले वाली मृत का स्वेग अमृता के फेस पर अब दिखाई नहीं दे रहा था। अक्ष कुछ देर अमृता को देखता रहा, फिर उसे चादर सहित लेकर उठ गया। अक्ष रूम में आया तो अमृता को बेड पर लिटाकर अपने लेटकर उसे अपने ऊपर लिटा लिया। बहुत जल्द तुम्हें सामने आना ही पड़ेगा, अक्ष भी न किसी भाव से अपने आप से बोला। अगली सुबह अमृता की आंख खुली तो वो अभी अक्ष के सीने पर सर रखकर बच्चों जैसा पकड़कर सो रही थी और अक्ष भी उसके पूरा अपने अगोस में भरा हुआ था। अक्ष की आंखें अभी भी बंद थी। अमृता एक नज़र अक्ष को देखकर उसके हाथ को अपने कमर से हटाने लगी, लेकिन अक्ष की पकड़ अमृता पर मजबूत थी। ठरकी डेविल खाता क्या है, नींद में भी देखो कैसे अजगर दे से जकड़ कर रखा हुआ है कि छोड़ने का नाम नहीं ले रहा है, अमृता धीरे से अपने आप से बोली।
वाइफी, मॉर्निंग की जगह ठरकी का विश कर रही हो, अक्ष बीना अपनी आंखें खोले बोला और अमृता को और कस के अपने सीने से लगा लिया। तुम जग रहे हो, छोड़ो मुझे, अमृता गुस्से से बोली। कभी तो इस ब्यूटीफुल फेस पर गुस्से की जगह स्माइल के साथ किस कर लिया करो, जब देखो गुस्सा गुस्सा, वाइफी तुम बोर नहीं होती हो दिन भर गुस्सा कर रखे, अक्ष अमृता को अपने ऊपर लेटे हुए बोला। अक्ष की बात सुनकर अमृता उसे गुस्से से घूरने लगी। अब क्या हुआ, क्यों घूर रही हो, अक्ष अमृता को देखते हुए बोला। मुझे अभी के अभी छोड़ो, अमृता गुस्से से अक्ष को देखते हुए बोली। ये तो अब नहीं हो सकता है, हाँ मुझे मारकर तुम जा सकती हो, अक्ष एक तक अमृता को देखते हुए बोला। अक्ष की बात सुनकर अमृता की मुट्ठी मजबूती से बंद हो गई। अमृता बिना कुछ बोले उसके ऊपर से उठने लगी। अक्ष फिर से अमृता की पीठ पर हाथ रखकर रोक लिया। अमृता के सारे बाल अक्ष के फेस पर आ गए। क्या हुआ वाइफी, डेट अभी तय नहीं किया ये थरकी डेविल की मारने की, अक्ष अमृता के बाल उसके कान के पीछे करते हुए बोला। बच्चे को मार दिया, मुझे भी मारकर अपने आप को बचा लो, अमृता बिना किसी भाव से अक्ष को देखते हुए बोला। आज के लिए बस इतना ही। एंड गाइस प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट करो, व्यूज़ आने बहुत कम हो गए हैं। मेरी इंस्टा आईडी cruel girl six thousand four hundred sixty two. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बा जब 197, जहां जोर लगाना होता है वहां तो लगा। बच्चे को मार दिया, मुझे भी मारकर अपने आप को बचा लो, अमृता बिना किसी भाव से अक्ष को देखते हुए बोला। उसकी जान ली क्योंकि वो मेरे और तुम्हारे बीच में आ रहा था, जो कि मुझे पसंद नहीं है, अक्ष एक अंगूठे से अमृता के होठ को रब करते हुए बोला। छोड़ो मुझे, मुझे फ्रेश होना है ही, अमृता अक्ष के ऊपर से उठते हुए बोली। तुम्हें मरना होता तो अब तक तुम मेरे पास मेरी वाइफी बनकर नहीं रह रही होती, अक्ष अमृता को देखते हुए हल्की स्माइल के साथ बोला। तो वो भी तो तुम्हारा ही अंश था। फिर उसे अमृता बोल ही रही थी कि अक्ष उसके होठ पर अपनी उंगली रख दिया। सी अभी मुझे उस बारे में कोई बहस नहीं चाहिए, मुझे बस अभी के लिए मेरे वाइफी को देखना है, अक्ष अमृता को इंतेसी से देखते हुए बोला। अक्ष के ये से बोलने पर अमृता की दिल की धड़कनें तेज हो गई, उसकी सांसें अब धीरे धीरे उफान मारने को गई। अमृता धीरे से बोली, छोड़ो मुझे, मुझे फ्रेश होना है, अमृता बोली तो अक्ष उसके नेक पर अपने नोज रब करने लगा। वाइफी तो मैं कहा कोई चीज़ अभी पकड़ा हुआ है, लेकिन अगर तुम्हारा इतना ही मन है तो मैं कर सकता हूँ, अक्ष अपना हाथ नीचे ले जाते हुए बोला। अक्ष के ये से बोलने पर अमृता के गाल लाल हो गए, कुछ गुस्से से तो कुछ शर्म से। आह ये तुम क्या कर रहे हो, अमृता आह भरते हुए बोली क्योंकि अक्ष उसके नेक पर बाइट कर लिया था। कुछ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अभी के लिए जैसे हो वैसे ही रहो, अक्ष बोला क्योंकि अब खुद उसकी हालत बिगड़ रही थी। अक्ष धीरे धीरे अमृता के नेक पर किस करते हुए बोला। अक्ष की बात सुनकर अमृता के मुंह से कोई आवाज नहीं निकला। तभी उसे कुछ चुभा जिसे फील करके अमृता की आंखें बड़ी हो। बाथरूम खाली है, जाओ, मेरी तबीयत अभी नहीं सही है, अमृता धीरे से बोली। अमृता की बात सुनकर अक्ष उसके नेक पर बाइट कर लिया। अमृता की आह निकल गई। अक्ष उसके नेक पर सक करते हुए बोला, रिलैक्स वाइफी, मैं जानता हूँ, बस थोड़ी देर ये से रहो, अक्ष अमृता को गाल पर किस करते हुए बोला। अक्ष की बात सुनकर अमृत कुछ नहीं बोली, वो अपनी आंखें बंद कर ली।
अक्ष अमृता के गाल से किस करते हुए उसके होठ पर अपना होठ रखकर किस करने लगा। अमृता के हाथ खुद ब खुद अक्ष के कंधे पर आके उस पर अपना नेल धसने लगे। दस मिनट बाद उम उम अमृता अक्ष के कंधे पर मारते हुए बोली। अक्ष उसके होठ से अपना होठ रिलीफ कर दिया और अपने होठ उसके नेक पर रख दिया। अक्ष के छोड़ने से अमृता जल्दी जल्दी साँसें लेने लगी। कुछ देर में अमृता की साँसें कंट्रोल हुई तो मरना है तो मर दो, लेकिन मुझे इस तरह से किस मत किया करो, अमृता गुस्से से बोली। आह, अमृता बोल ही रही थी कि उसकी आह निकल गई क्योंकि अक्ष के एक हाथ उसके सीने पर था। तुम्हें नहीं लगता वाइफी, तुम दिन ब दिन कुछ ज़्यादा ही अलसी बनते जा रही हो, अक्ष अमृता को देखते हुए बोला। अक्ष की बात सुनकर अमृता उसे घूरने लगी। मेरी तबीयत अभी सही नहीं है समझे ना, अमृता अक्ष के नेक पर अपनी नेल धसते हुए बोली। जहाँ पर जोर लगाना होता है वहाँ पे तो लगती नहीं हूँ, नेक पर लगाने से क्या होगा, अक्ष अमृता को टीस करते हुए बोला। अक्ष की बात सुनकर अमृता जल्दी से अपना हाथ हटा कि अक्ष के फेस पर अपने आप ही स्माइल आ गई। और आज तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है वाइफी, कौन सा तुम ठीक थी तो मेरे साथ झंडे गाड़ दिया था, सब तो मुझे ही करना पड़ता है, अक्ष मुंह बनाते हुए बोला। अक्ष की बात सुनकर अमृता को कहीं डूबने का मन कर रहा था, उसके मुंह से अब एक शब्द नहीं निकल रहे थे। एक बात बताओ, इसके अलावा तुम्हारे माइंड में कुछ और नहीं चलता है क्या, अमृता अक्ष को देखते हुए बोली। नहीं तो जब तुम्हारे साथ होता हूँ तो मन करता है बस तुम्हारे साथ एक चादर में लिपटा ही रहूँ और संती से बस तुम्हारी दिल की धड़कने सुनूं, अक्ष अमृता के सीने पर अपना सर रख कर बोला। अक्ष की बात सुनकर एक बार फिर से अमृता जी बोलती बंद हो है, उसके फेस पर अपने आप ही स्माइल आ गई। दोनों कुछ नहीं बोले और उस संती को चीरते हुए दोनों की धड़कनें साफ सुनाई देने लगी। दोनों की आंखें अपने आप ही बंद हो गई, हालांकि अक्ष अपनी वजन अमृता पर पूरा नहीं डाला था। वाइफी, क्या तुम्हें इसकी शोर सुनाई दे रही है, अक्ष बिना अपनी आंखें खोले बोला। हाँ, अमृता भी बिना अपनी आंखें खोले बोली। तो क्या कह रहा है, अक्ष एक तड़प के साथ बोला। बहुत बेचैन है, अमृता ने जवाब दिया। तो इसकी बेचैनी दूर कर दो ना, अक्ष ने फिर से कहा। बहुत देर हो गई है, अब इसे बेचैन ही रहने दो, अमृता ने जवाब दिया। अमृता की बात सुनकर अक्ष अपनी आंखें खोलकर अमृता को देखने लगा। अमृता की आंखें अब भी बंद थी। अक्ष बिना किसी भाव से बोला, तो अगर ये बेचैन हुआ तो इसकी तड़प दुनिया को तबाह करेगी, फिर अगर कोई रोका भी तो नहीं रुकेगा, अक्ष बोला और अमृता की ऊपर से उठ गया। अमृत अपनी आंखें खोलकर अक्ष को देखने लगी, लेकिन उसकी आंखें नम हो गई थी। अक्ष भी उसे ही देख रहा था तो अमृता अपना मुंह फेर ली। मुंह फेरने से कुछ नहीं होगा वाइफी, चलो जल्दी से फ्रेश हो जाओ, आज का पूरा दिन तुम्हारा, अक्ष अमृता को अपने गोद में उठते हुए बोला। आज के लिए बस इतना ही। एंड गाइस, पहले तो आप सबसे ढेर सारा सॉरी ने किसी काम में फंसी हुई थी इसलिए आप सबकी रिपीट चैप्टर दिया, उसके लिए एक बार फिर से सॉरी। आज का चैप्टर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना। मेरी insta I D cruel girl six thousand four hundred sixty two. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बा।